Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. तो आज के वीडियो का हम लोग का टॉपिक है feminism with the reference of the second sex. तो feminism के बारे में पढ़ेंगे, साथ में the second sex में क्या डिस्कस किया गया है feminism से रिलेटेड ये भी देखेंगे। ठीक है, तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो बनाने से पहले हम अपने साइट पे ये वाला नोट्स ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं। गूगल में जाके आप English literature zone search करोगे ना तो वहां पे मेरा आपको साइट खुल जाएगा। और साइट में ना सर्च बार में अभी तो हम उस पर कुछ 20-25 टॉपिक अपलोड किए हुए हैं अपने नोट्स का, और बाकी the second sex ये वाला feminism with the reference of the second sex कर रखे हैं, तो वो हम साइट पे ऑलरेडी 24 our पहले ही अपलोड कर चुके थे। तो इसमें हम लोग वीडियो देख रहे हैं ताकि वीडियो के थ्रू आप लोग को समझ में आए कि feminism क्या था और the second sex क्या है। इससे पहले हम the second sex पे भी एक वीडियो अपलोड कर रखे हैं, तो नोट्स आपको साइट पे भी मिल जाएगा, वहां से भी आप लिख सकते हो। वीडियो शुरू करते हैं। Feminism is a movement. Feminism क्या है? एक मूवमेंट है, it means एक आंदोलन है। इन्फ्लुएंस्ड बाय the ideas, जो कि प्रभावित है आइडियाज से, postulated and popularised and precipitated. It means जिसको पॉस्टुलेटेड, it means जिसको माना गया, पॉपुलराइज्ड यानी जिसको पॉपुलराइज्ड it means लोकप्रिय किया गया, एंड प्रेसिपिटेटेड it means जिसकी शुरुआत की गई by the thinkers and authors, कुछ थिंकर्स और कुछ ऑथर्स लाइक जैसे कि Alice Walker, Ellen Showalter, Simone de Beauvoir and Kate Millett and others. तो ऐसे ही कुछ ऑथर हैं जिनका कि हम नाम मेंशन किए, तो इनके द्वारा एक आंदोलन शुरू किया गया, द्वारा एक आंदोलन को लोकप्रियता मिली जिसको हम लोग feminism कहते हैं। It is a modern movement, यह एक मॉडर्न मूवमेंट it means आधुनिक आंदोलन था। एक्सप्रेसिंग प्रोटेस्ट, जो कि एक्सप्रेस व्याख्या करता है प्रोटेस्ट का। प्रोटेस्ट it means एक तरह से विद्रोह दिखाता है against male domination. Male domination it means जो सोसाइटी में मेल का डोमिनेशन था, प्रभुत्व शासन था, तो उसके अगेंस्ट एक विद्रोह किया गया। And involve sociological political theories concerning gender difference issue. और साथ ही साथ मतलब एक तो ये हो गया कि मेल डोमिनेशन को के अगेंस्ट इसमें प्रोटेस्ट की व्याख्या की गई है feminism में, और दूसरा क्या किया गया, सोशियोलॉजिकल it mean सामाजिक स्तर पे और पॉलिटिकल थ्योरीज, और पॉलिटिकल स्तर पे, राजनीतिक स्तर पे जो जेंडर डिफरेंस इशू, जो जेंडर मतलब जो मेल फीमेल में अंतर किया जाता था ना, तो उस संबंधित, उससे उन सारे चीजों से संबंधित टॉपिक पे डिस्कस किया गया है feminism में। ठीक है, ये जो मॉडर्न मूवमेंट है उसमें इन सब चीज पे डिस्कस किया गया है। The term feminism was first used with regard to the issue of equality. तो जो पहली बार जो टर्म feminism का यूज किया गया वो यूज किया गया इक्वालिटी के इशू पे। It means बराबरी का इशू, it means बराबरी का जो मुद्दा था, मेल फीमेल बराबर है, तो उसके लिए पहली बार feminism वर्ड का यूज किया गया। And the women's right movement, और वुमेन्स के अधिकारों के लिए जो मूवमेंट चलाया गया, आंदोलन चलाया गया, तो उसके लिए feminism वर्ड का स्टार्टिंग में यूज किया गया।
अब आगे है जवाहरलाल नेहरू, तो ये हम नॉर्मली डिस्कस किए हैं, एक कोट्स है जवाहरलाल नेहरू, काफी फेमस कोट्स दिए हुए हैं वुमेन्स के बारे में। वन सेड, एक बार कहे हुए हैं, you can tell the condition of a nation, कि किसी भी राष्ट्र के, किसी भी नेशन के कंडीशन के बारे में आप कह सकते हो by looking at the status of its women, मतलब वहां की औरतों की स्थिति देखकर किसी भी राष्ट्र के बारे में आप बता सकते हो कि वो राष्ट्र कैसा होगा। तो बहुत बड़ी बात कर रखे हैं, तो अच्छे राष्ट्र के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वहां की वुमेन की जो सिचुएशन हो, कंडीशन हो, वो काफी अच्छी हो। अब आगे है women of any nation, women चाहे कोई भी नेशन, कोई भी राष्ट्र से हो, are the mirror of its civilization. तो इसकी मतलब वो क्या होती है, अपने राष्ट्र के सिविलाइजेशन यानी सभ्यता की मिरर होती है, दर्पण होता है। Feminism has experience two waves. अब जो feminism है उसमें क्या आया, टू वेव्स आया, दो लहर आया feminism का। The first waves also called liberal feminism, पहले वेव को लिबरल feminism कहा जाता है। Usually refer to the social movement, जो कि सोशल एक सामाजिक स्तर पर मूवमेंट आंदोलन चलाया गया था। इन that, जिसमें कि women fought for their legal vote rights, जिसमें कि औरतें जो है लड़ी थी अपने लीगल वोट राइट के लिए, मतलब वोट देने का अधिकार, उस अधिकार के लिए लड़ी थी। एंड बेसिक सिविल राइट्स, और कुछ आधार मतलब एकदम बेसिक सिविल राइट्स यानी इंसान होने के नाते, मनुष्य होने के नाते जो अधिकार मिलना चाहिए तो उसके लिए लड़ी थी। ठीक है, मतलब स्टार्टिंग में बेसिक सिविल राइट्स भी नहीं था, वोट देने का अधिकार नहीं था फीमेल को। तो सबसे पहला जो मूवमेंट हुआ, मतलब feminism मूवमेंट हुआ, तो उनमें मेनली इसी चीज के लिए वुमेन लड़ी थी। In America and Britain from 1820 to 1920, मतलब 1820 से 1920 तक पहला मूवमेंट feminism का चला, जिसमें कि औरतें जो है अपने वोट देने के अधिकार, अपने कुछ बेसिक अधिकार के लिए लड़ाई लड़ी थी। अब आगे है the second wave, और जो दूसरा वेव है is also known as women's liberation movement, वो भी लिबरेशन मूवमेंट के नाम से जाना जाता है। Which focused on difference, जो कि फोकस करता है, जो कि इस चीज के पे मतलब ध्यान देता है, बिटवीन फीमेल्स एंड मेल्स, मतलब जिसमें क्या किया जाता है, डिफरेंस दिखाया जाता है। सेकेंड, पहले तो अधिकार मिल गया वुमेन्स को थोड़ा बहुत समाज में, सोशल स्तर पे, लेकिन जो सेकेंड मूवमेंट चलाया गया तो वो इसलिए चलाया गया कि क्या होता था, अधिकार मिलने के बाद भी फीमेल्स और मेल्स में अंतर किया जाता था, मतलब औरत और आदमी के बीच अंतर किया जाता था। उसी के लिए, उसी से अब बचने के लिए, उसी को खत्म करने के लिए सेकेंड मूवमेंट चलाया गया। एंड डिस्कस the origin, और डिस्कस किया गया, इस चीज की व्याख्या की गई कि origin and operation of gender discrimination, कि ये जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, it means जो लिंग के आधार पर, मेल फीमेल के आधार पर जो भेदभाव किया जा रहा है, डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है, तो वो मतलब कहाँ से उसकी शुरुआत हो रही है, ओरिजिन कहाँ से हो रहा है उसका, इन आइडियोलॉजी कि कैसे ये विचार में आ रहा है, कल्चर एंड सोसाइटी, तो मतलब हमारी सभ्यता में, सोसाइटी में, समाज में, तो किस तरीके से ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन किस आधार पे, कहाँ से इसकी ओरिजिन हो रही है, इन सब चीजों पर डिस्कस किया गया सेकेंड वेव जो feminism का है उसमें। ठीक है, it was a period of feminist activity, feminist activity का ये पीरियड समय रहा, that began in the early 90s, जो कि शुरुआत हुआ अर्ली 1960s में जिसकी शुरुआत हुई, एंड लास्टेड रफली 2 डिकेड, और इसके बाद का 2 डिकेड्स लगभग मतलब इसी सेकेंड feminism से रिलेटेड रहा। और जो मतलब जो बुक है हम लोग की the second sex, तो उसको भी माना जाता है, उस बुक का काफी असर रहा सेकेंड वेव पे। feminism का जो सेकेंड वेव आया ना तो उस पर काफी असर रहा। तो अब अगर आपको 4-5 मार्क्स का feminism पे शॉर्ट नोट्स पूछते हैं ना तो आप यहाँ तक लिख सकते हो, ठीक है। आगे हम बुक के बारे में, the second sex जो बुक है उसके बारे में डिस्कस किए हैं। The modern feminist movement, जो आधुनिक feminist movement, origin the second sex, उसकी जो शुरुआत हुई वो the second sex से हुई। मतलब जो सेकेंड वेव आया ना feminism का, तो उसका शुरुआत second sex से हुई बाय सिमोन डी ब्यूवेयर, जो कि सिमोन डी ब्यूवेयर का बुक था, ठीक है। अब आगे हम the second sex का ही कोट्स मेंशन किए हुए हैं। One is not born but rather becomes a women, कि एक औरत जो होती है ना वो औरत पैदा नहीं होती बल्कि उसको औरत बनाया जाता है सोसाइटी के द्वारा, हमारी मतलब पॉलिटिकल सिचुएशन जो है, हमारा जो सोशल सिचुएशन है उसके द्वारा वुमेन बनाया जाता है, ऐसा ऑथर it means poet का कहना था, ठीक है। तो हम ऐसे तो इतना बड़ा कोट्स मेंशन किए हुए हैं, आप चाहो तो सिर्फ 2 लाइन लिख सकते हो, 2 लाइन में ही बहुत बड़ी बात कह दी गई है कोट में, बाकी आगे का आप मेंशन नहीं भी कर सकते हो, ठीक है। अब आगे है the second sex is one of the best known works of the French. तो फ्रेंच का जो है the second sex जो है one of the best work माना जाता है। अब आगे है French existentialist Simone de Beauvoir. तो सिमोन डी ब्यूवेयर जो है फ्रेंच एग्जिस्टेंशियलिस्ट it means बोल सकते हैं जो मतलब किसी मतलब वो किसी थ्योरी को जो कि रिलेटेड हो फिलोसफी से, तो उस थ्योरी को सपोर्ट करे, तो उन्हीं का सिमोन डी ब्यूवेयर का एक बेस्ट वर्क माना जाता है। It is a work on the treatment of women. तो ये वर्क किस पे है? Treatment of women, it means women के साथ कैसा व्यवहार किया गया, इस पे ये वर्क बेस्ट है। थ्रू आउट हिस्ट्री, हमारे इतिहास में कैसा व्यवहार किया गया वुमेन के साथ। And it's often regarded as a significant work of feminist philosophy, और इसको फेमिनिस्ट फिलोसफी का सिग्निफिकेंट it means महत्वपूर्ण वर्क भी माना जाता है। ब्यूवेयर रिसर्च्ड, ब्यूवेयर क्या की? रिसर्च की, जांच की, काफी टाइम तक सर्च की, मतलब होता है जानकारी हासिल की। And wrote the book in about 14 month, मतलब लगभग 14 मंथ तक रिसर्च की, उसके बाद इस बुक को लिखी है। She publish this book in 2 volumes, इस बुक को वो 2 वॉल्यूम में पब्लिश कर रखी है। पहला है फैक्ट एंड मिथ और दूसरा है लाइफ एक्सपीरियंस। तो ठीक है, तो आपको अगर एग्जाम में एक बुक के बारे में डिस्कस करने बोला है तो आप सिर्फ एक बुक के बारे में डिस्कस करोगे। हम इस नोट्स में दोनों के बारे में डिस्कस किए हुए हैं और हम कहाँ से बता देंगे आपको, बस एक पैराग्राफ आपको हटाना होगा लाइफ एक्सपीरियंस वाला, बट आप यहाँ तक दोनों मेंशन करोगे, ठीक है, कि 2 बुक में बांटा गया है। अब आगे आप फैक्ट एंड मिथ को डिस्क्राइब करोगे एग्जाम में अगर आपको सिर्फ फैक्ट एंड मिथ के बारे में पूछ रहा है तो। अब आगे इन फैक्ट एंड मिथ, तो फैक्ट एंड मिथ में व्यूअर फर्स्ट डिस्क्राइब्स, तो उससे पहले आपको क्या लिखना है, फैक्ट एंड मिथ, फैक्ट और मिथ में जो है ना part 1 is destiny, fact और फैक्ट एंड मिथ जो है उसमें पार्ट 1 जो है वो डेस्टिनी के नाम से है, ठीक है। तो उसमें क्या है ना, व्यूअर फर्स्ट डिस्क्राइब, उसमें व्यूअर पहले डिस्क्राइब करती है, व्याख्या करती है बायोलॉजिकल डाटा की, ठीक है।
The relationship of the ovum to sperm, मतलब जो पहला जो बायोलॉजिकल डाटा है उसमें जो है ऑथर डिस्क्राइब करती है ओवम टू स्पर्म, ओवम से स्पर्म का जो रिलेशन है, संबंध है, उसको डिस्क्राइब करती है। ओवम it means हो जाता है अंडाणु, it means ए जो मैच्योर फीमेल होती है ना, तो उसके रिप्रोडक्टिव सेल को ओवम कहते हैं, और स्पर्म जो है बॉयज के रिप्रोडक्टिव सेल को कहते हैं, मेल के रिप्रोडक्टिव सेल को कहते हैं। तो इनके बीच के रिलेशन को बताती है अपने पहले वर्क मतलब फैक्ट एंड मिथ में। In all kinds of creature, सारे क्रिएचर्स के बारे में बात करती है कि सारे क्रिएचर में रिलेशन के बारे में बात करती है, फिश में, इंसेक्ट्स में और सारे मैमल्स, मैमल्स it means स्तनधारी, it means जो बच्चा पैदा करते हैं, तो सब में ये ओवम टू स्पर्म का रिलेशन बताती है। Then viewer, जो उसके बाद जो व्यूअर है proceeds to the human beings, फिर ह्यूमन बींग्स की ओर बढ़ती है, it means मनुष्य की ओर, मानव की ओर बढ़ती है। Comparing the psychology of man, और कंपेयर करती है मैन के साइकोलॉजी को और वुमेन के साइकोलॉजी को, सेइंग that, यह कहते हुए कि women are weaker than man, कि वुमेन जो होती है मैन से वीक होती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि in muscular strength, muscular strength it means जो मांसपेशियों का जो मजबूती होती है वो उसमें वीक होती है फीमेल, मेनली मोस्टली देखा जाता है कि फीमेल के पास कम स्ट्रेंथ होता है। With fewer red blood cells, red blood cells भी फीमेल में कम होता है, जो कि रियलिटी है, अकॉर्डिंग टू साइंस भी ये है कि रेड ब्लड सेल्स जो होता है फीमेल में कम होता है। And a lesser respiratory capacity, और कम मेल से कम होता है, इनके पास रेस्पिरेटरी कैपेसिटी भी कम होता है फीमेल के साथ। तो ये इसके बारे में बात की है फैक्ट एंड मिथ में सिमोन डी व्यूअर। अब आगे है पार्ट 2 is history. तो पार्ट 1 हम बताए थे फैक्ट एंड मिथ का डेस्टिनी है, और पार्ट 2 जो है वो हिस्ट्री है, इन विच जिसमें कि व्यूअर डिस्क्राइब करती है टू फैक्टर, दो कारण, explaining the evolution of women condition, जो कि वुमेन कंडीशन के इवोल्यूशन विकास में मतलब को के बारे में बात करते हुए दो कंडीशन बताती है विकास का। अब आगे है वो दो कंडीशन है participation in production and freedom from reproductive slavery. तो ये दो कंडीशन बताती है वुमेन के इवोल्यूशन के लिए। अब आगे से डिस्क्राइब मेंस ग्रेजुअल डोमिनेशन, वो मेंस के ग्रेजुअल it means धीरे धीरे जो डोमिनेशन यानी प्रभाव, it means जो शासन होता जा रहा है उसकी व्याख्या करती है ऑफ वुमेन, वुमेन पे कि एक तरह से एक इन्फ्लुएंस, एक प्रभाव रह जाता है वुमेन के ऊपर मेन का। And eventually the opinion of ancient Greek like, और एनिशियंट ग्रीक के एक ऑथर है पाइथागोरस, पाइथागोरस के ओपिनियन को बताती है, who wrote, जो कि लिखते हैं पाइथागोरस फीमेल के बारे में क्या लिखते हैं वो हम आगे पढ़ेंगे। There is a good principle that created order, light and man. Pythagoras महान थे, ग्रीक के फिलोसोफर थे, तो वो क्या लिखते हैं ना कि गुड प्रिंसिपल आया, कुछ गुड नियम या कानून हम कह सकते हैं, प्रिंसिपल आया, तो वो क्या क्रिएट किया, वो ऑर्डर बनाया, लाइट बनाया और मैन बनाया। एंड ए बैड प्रिंसिपल, और जो बैड प्रिंसिपल आया that created chaos, chaos it means हम लोग बोल सकते हैं अराजकता, डार्कनेस एंड वुमेन। तो इतनी बड़ी बात, जबकि वो महान फिलोसोफर होके इतनी बड़ी बात कह गए, तो वो इस तरह से वो पाइथागोरस के इस थॉट को भी मेंशन करती है अपने वर्क में।
अब आगे है, she also examines the spread of birth control, वो बर्थ कंट्रोल के बारे में भी बात करती है, ठीक है, जन्म नियंत्रण पद्धति बोल सकते हैं, बर्थ कंट्रोल के बारे में बात करती है। And the history of abortion, और अबॉर्शन की हिस्ट्री पे भी के बारे में बात करती है अपने वर्क में। अब है पार्ट 3 is math, और पार्ट 3 जो है वो मैथ है। Simone also writes about women's menstruation, menstruation के बारे में भी बात करती है वुमेन के, it means periods के बारे में बात करती है, वर्जिनिटी के बारे में बात करती है, फीमेल सेक्सुअलिटी के बारे में बात करती है, including copulation, copulation it means physical relationship जो मैन के साथ होता है फीमेल का, उसके बारे में बात करती है, मैरिज के बारे में बात करती है। इन सब के बारे में ना डिटेल से वो डिस्क्राइब की हुई है। बट हम नॉर्मली हम लोग नोट्स लिख रहे हैं, नोट्स नॉर्मली 12 to 15 marks या 20 मार्क्स का मैक्सिमम आ सकता है, तो इस वजह से हम शॉर्ट शॉर्ट में किए हैं, इसको डिस्क्राइब नहीं किए हैं। आप चाहो आपको नोट्स बड़ा करना है तो हर वर्ड को अलग अलग डिस्क्राइब कर सकते हो, ठीक है। मदरहुड के बारे में बात करती है एंड प्रोस्टिट्यूशन, वेश्याओं के बारे में भी बात करती है अपने वर्क में। अब आगे in mythological literature, mythological literature में it means पौराणिक जो लिटरेचर होती है उसमें क्या माना गया है, women are considered as goddess, women को गॉडेज माना गया ना, देवी माना जाता है। स्टिल, और फिर भी women have to fight with this society, फिर भी वुमेन को गॉडेज का दर्जा दिया गया है पौराणिक कथाओं के अकॉर्डिंग, ठीक है, पौराणिक साहित्य के अकॉर्डिंग। लेकिन फिर भी वुमेन को क्या करना पड़ता है, लड़ना पड़ता है अपने अधिकार के लिए सोसाइटी से, फॉर their rights, अपने ही अधिकार के लिए सोसाइटी से लड़ना पड़ता है। To which only they have the right, जिसपे कि उनका सिर्फ खुद का ही अधिकार होता था ना पहले कि मतलब जो उनका है, जिस पर उन्हीं का अधिकार है, तो उसी चीज के लिए, उस वही हक पाने के लिए उनको सोसाइटी से लड़ना पड़ता था। Arthur Rimbaud writes, Arthur Rimbaud लिखते हैं, होपफुली वन डे, कि मतलब आशा करते हैं ऐसा कि एक दिन women can become fully human beings, कि वुमेन जो है ना फुल्ली ह्यूमन बींग्स बन पाएगी, मनुष्य बन पाएगी। When a man gives her freedom, जब उसको एक आदमी जो है एक फ्रीडम देगा। सिमोन ऑल्सो क्वोटेड, सिमोन फिर आगे एक कोटेशन मेंशन किए हुए हैं, वो लिखती हैं हर विंग्स are cut, कि उसके पंख काट दिए जाते हैं, and then she is blamed for not knowing how to fly, और उसके बाद वुमेन को ब्लेम किया जाता है कि उसको पता ही नहीं है कि कैसे फ्लाई करना है, ठीक है। ये अपने वर्क में मेंशन करती है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट कोट्स है। अब आगे इन the second volume, तो यही हम आपको बता रहे थे कि एग्जाम में अगर आपको फर्स्ट वॉल्यूम पूछा जाएगा ना तो आपको फिर सिर्फ फर्स्ट वॉल्यूम के बारे में डिस्कस करना है, यहाँ तक डिस्कस करोगे। और सेकेंड वॉल्यूम में हम दो स्टैंजा मेंशन किए ओनली, यहाँ तक, ये आप मेंशन नहीं करोगे, फिर नीचे वाला सेक्शन आप लिख सकते हो आराम से, ठीक है। तो सेकेंड वॉल्यूम को भी देख लेते हैं। तो सेकेंड वॉल्यूम जो है लाइव एक्सपीरियंस, इसमें viewer analysis how girls are typically treated throughout their childhood, कि कैसे वुमेन को ट्रीट किया जाता है चाइल्डहुड से ही, बचपन से ही। She contrast a girl upbringing, वो एक डिफरेंस बताती है, एक अंतर बताती है गर्ल्स के अपब्रिंगिंग में विथ ए बॉय, कि कैसे एक गर्ल्स का और एक बॉय का अपब्रिंगिंग, it means girls को और बॉय को अलग तरीके से बड़ा किया जाता है। Who at age 3 or 4 is told she is a little girl, मतलब जो लड़की होती है ना 3-4 साल की, तो तभी से उनको एक अलग तरह से बड़ा किया जाता है, ठीक है, और उसको बोल दिया जाता है कि वह एक लिटिल गर्ल है, ठीक है। अब आगे है a girl is taught to be a woman and feminine, तो गर्ल को बचपन से ही सिखाया जाता है कि उसको एक वुमेन बनना है। सिमोन डिस्क्राइब करती है that female only get dignity in only two works, कि फीमेल को जो है ना गौरव, प्रतिष्ठा, सम्मान सिर्फ दो ही काम में मिलता है। First in his household work, पहला तो house hold work it means घर के कामों में, एंड सेकेंड वन, और जो दूसरा है is to provide bed service to their husbands, अपने हस्बैंड्स को बेड सर्विस प्रोवाइड करना, ऐसा काम माना जाता है। ये फीमेल का बस यही दो काम है। अकॉर्डिंग टू their mood, और ये किसके मूड के अकॉर्डिंग, अपने हस्बैंड के मूड के अकॉर्डिंग अपने हस्बैंड को बेड सर्विस प्रोवाइड करना, यही दो काम डिस्क्राइब की हुई है सिमोन डी बोवियर की माना जाता है, फीमेल के लिए बना हुआ है, ठीक है। Women are always accepted to be passive, women से हमेशा एक्सेप्ट किया जाता है कि वो पेसिव होंगी, पेसिव it means सहनशील होंगी, एंड सबमिसिव होंगी, सबमिसिव it means passive सहनशील हो गया, सबमिसिव हो जाता है, विनम्र होगी। वाइल जबकि men are encourage to be active, men को एक्टिव रहने के लिए इंकरेज किया जाता है, ठीक है। अब आगे है the day when it will be possible, कि जिस दिन ऐसा पॉसिबल हो पाएगा, संभव हो गया, फॉर the women, women के लिए, to love in her strength, की वुमेन अपने स्ट्रेंथ से प्यार करे, and not in her weakness, ना कि अपने वीकनेस से, not to escape from herself, खुद से भागने की कोशिश ना करे, but to find her self, लेकिन खुद को क्या करे, खुद को ढूंढने की कोशिश करे, not out of resignation, ना कि रेजिग्नेशन it means किसी भी चीज से गिव अप करने की कोशिश करे किसी भी पोजीशन से, but to affirm her self, लेकिन खुद को क्या करे, दृढ़ करने की कोशिश करे। Love will become for her, तो प्यार जो है उसके लिए, एज फॉर मैन, तो प्यार उसके लिए भी बिल्कुल मैन के तरह ही बन जाएगा जैसा कि मैन के लिए होता है। The source of life and not a mortal danger, मतलब प्यार जैसे मैन के लिए सोर्स ऑफ लाइफ होता है, तो उसी तरह फीमेल भी जब अपने स्ट्रेंथ को पहचानेगी, गिव अप नहीं करेगी सिचुएशन पे, तो वो उनके लिए भी प्यार क्या बन जाएगा, लाइफ, सोर्स ऑफ लाइफ बन जाएगा, ना कि मॉर्टल डेंजर बन जाएगा, मतलब कभी ना खत्म होने वाला खतरा ऐसा, ठीक है। तो अब ये सेकेंड वॉल्यूम हो गया। नीचे वाला सेक्शन कोई भी नोट्स हो आप सेम लिखोगे। 10 इस प्रकार in the early 20th century, शुरुआत की 20th century में, शुरुआती 20th century में वुमेन्स पॉलिटिकल, वुमेन्स की जो राजनीतिक, सोशल, सामाजिक एंड इकोनॉमिकल चॉइसेस थी इन फ्रेंच वेयर लिमिटेड, वो फ्रेंच में भी लिमिटेड थी, इंडिया की तो बात ही नहीं रही है, उस टाइम फ्रांस में भी बहुत मतलब गंदा स्थिति था औरतों का, ड्यू टू पैट्रियार्कल डोमिनेंस, क्योंकि उस टाइम पैट्रियार्कल डोमिनेंस था, मतलब पुरुषों का अधिकार था सोसाइटी पे, पॉलिटिकल सारे पोस्ट पे या फिर इकोनॉमिक कंडीशन, it means पैसे के मामले की बात हो तो सब पे पुरुषों का अधिकार था। In almost all aspects of life, life के सारे एस्पेक्ट्स, लाइफ के सारे डिसीजन पहलुओं में एंड बिजनेस में भी, इंक्लूडिंग the publishing industry. और पब्लिशिंग इंडस्ट्री में भी किसका अधिकार है? सिर्फ मेल का अधिकार था। फ्रेंच की बात हो रही है, जिस टाइम सिमोन डी ब्यूवर अपना वर्क पब्लिश की तब तक। ये जो वर्क है ना उसको 1949 में पब्लिश करवाया गया है the second sex को। तो मतलब जब पब्लिशिंग हाउस पे तब तक सिर्फ मेल का डोमिनेंस होता था, मेल का अधिकार होता था। डिस्पाइट this challenge, और इतने ये सब चैलेंजेस के बावजूद डी ब्यूअर जो है we are able to break through this challenges, कि वो एबल हो पाई, इस योग हो पाई कि वो इन सारे चैलेंजेस को तोड़ सके, specially with a book such as the second sex, specially इस बुक के साथ, the second sex नामक बुक के साथ। मतलब उस टाइम जिस टाइम मेल का पूरा शासन था सोसाइटी पे, समाज पे, बिजनेस पे, पब्लिशिंग इंडस्ट्री पे, उस टाइम the second sex नाम का बुक पब्लिश कर देना जिसमें कि सिर्फ फीमेल के अधिकारों के बारे में बात करना, तो बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल की जो ऑथर है। अब आगे है, अल्दाव हालांकि the book the second sex, जो बुक है the second sex received much criticism, इसको ढेर सारा क्रिटिसिज्म भी मिला। It means उसकी बुराई भी की गई फ्रॉम नोटेबल लिटरेरी फिगर्स, प्रमुख जो लिटरेरी फिगर है ना, मतलब साहित्य के बड़े बड़े जो उस टाइम जो लेखक होते थे वो इसको जज भी किए, बुरा भी बोले। The book also praise, लेकिन तारीफ भी मिली बुक को, and supports many others and most importantly women, मतलब बहुत ज्यादा सपोर्ट भी किया गया, most importantly women, it means जिसके वुमेन के साथ गलत हो रहा था तो वुमेन पे बुक था तो वुमेन तो सपोर्ट करेगी ही। Within the feminist movement, तो फेमिनिस्ट मूवमेंट के टाइम बहुत ज्यादा सपोर्ट भी किया गया इस बुक को। ब्यूवर की जो बुक है प्लेड एन इंपॉर्टेंट रोल, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है in the second wave of feminist movement, feminist movement के सेकेंड वेव में, ठीक है, जो दूसरा लहर आई फेमिनिस्ट मूवमेंट का, तो उसमें ये ब्यूवर का जो बुक है the second sex, तो उसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है, specially after being published in United, और स्पेशली कब, जब इस बुक को मतलब यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में पब्लिश करवाया गया, तो उसके बाद जो है सेकेंड वेव के फेमिनिस्ट में इस बुक का बहुत बड़ा योगदान माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये वीडियो खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल है ना, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।